CBSE Board Exam के बाद अगर कोई छात्र Compartment Exam में भी फेल हो जाए तो आगे उसके पास क्या ऑप्शंस होते हैं, आज इसी पर चर्चा होगी। Compartment Exam खत्म हो चुका है और आपको पेपर देने के बाद ही महसूस हो चुका होगा कि इस बार आपके पास होने की कितनी संभावना है। अगर कोई स्टूडेंट Compartment में भी फेल हो जाए तो उसे पास होने के लिए और मौके मिलते हैं, इसलिए आपको ज़्यादा निराश होने की आवश्यकता नहीं है। जिन स्टूडेंट्स ने 2023 में पहली बार as a regular student board exam दिया और उसमें फेल हो गए, वे 2024 में as a private candidate CBSE board exam दे सकते हैं। अगर कोई Compartment Exam में भी फेल हो जाता है तो वो भी अगले साल as a private candidate exam दे सकता है। जब आप as a private candidate board exam के लिए अप्लाई करते हो तो आपको खुद से ऑनलाइन एप्लीकेशन भरना होता है। अब तक आपका application form स्कूल भरता था, लेकिन Private Candidate को स्कूल से कोई मतलब नहीं होता। आप अपने घर से स्वयं या किसी साइबर कैफे से भी अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हैं। उम्मीद की जा रही है कि 2024 के लिए प्राइवेट कैंडिडेट्स का ऑनलाइन application form CBSE सितंबर के थर्ड वीक तक जारी कर देगा। जब भी ये फॉर्म आएगा मैं आप सभी को अपडेट कर दूंगा। अगर आपने अब तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, आज ही हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। Private candidate या बोर्ड एग्जाम को लेकर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप टेलीग्राम या इंस्टाग्राम पर हमें मैसेज भी कर सकते हैं। प्राइवेट कैंडिडेट्स का application form कई कैटेगरीज में भरा जाता है। अगर आप किसी एक विषय में फेल हैं तो Compartment category में ही एक बार फिर से अप्लाई कर सकते हैं। चाहे तो Failure category में भी सारे सब्जेक्ट्स का एग्जाम एक बार फिर से दे सकते हैं। वहीं जिनका Essential repeat है उन्हें Failure category में सारे सब्जेक्ट्स का एग्जाम एक बार फिर से देना होगा। अगर किसी के छः विषय थे, बोर्ड में वो दो विषय में फेल हुआ था, जिसमें से एक पेपर वो Compartment देकर क्लियर कर लेता है, तो उसे Improvement category के अंतर्गत दूसरा पेपर क्लियर करना होगा। चलिए अब प्रैक्टिकल के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि प्रैक्टिकल एग्जाम को लेकर काफ़ी सवाल पूछे जाते हैं। अगर आप 2023 में पहली बार बोर्ड एग्जाम दिए थे और प्रैक्टिकल एग्जाम में पास हो चुके हैं तो 2024 में आपको प्रैक्टिकल एग्जाम फिर से नहीं देना होगा। जो प्रैक्टिकल के मार्क्स आपके 2023 में हैं वही 2024 में भी ऐड कर दिए जाएंगे। It should be noted here that ये रूल केवल उन छात्रों के लिए है जो प्रैक्टिकल में ऑलरेडी पास हो चुके हैं। अगर आप प्रैक्टिकल में फेल या एब्सेंट थे तो आपको प्रैक्टिकल एग्जाम देना होगा। प्राइवेट कैंडिडेट्स पर बोझ थोड़ा ज़्यादा होता है, खुद से पढ़ना है, खुद से ही application form भी भरना है।
गलती की कोई गुंजाइश नहीं होती। इस मुश्किल घड़ी में मैं आपके साथ रहूँगा और हमारी ये पार्टनरशिप तब तक चलेगी जब तक आप बोर्ड एग्ज़ाम पास ना हो जाओ। Private candidate या CBSE Board Exam को लेकर अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप बेहिचक हो Exams Hub के टेलीग्राम चैनल या Instagram पर हमें मैसेज कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है।